Hi friends, welcome to cook with Chetna. तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ चाउमीन की रेसिपी। फ्रेंड्स, नूडल्स खाना सबको बहुत पसंद होता है और अगर हम घर पे बना लेते हैं तो बिल्कुल काफ़ी ज़्यादा कम बजट में और ये नूडल्स पूरी फैमिली के लिए बन सकते हैं। तो बस वही रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो मैंने यहाँ पे नूडल्स लिए हैं जो मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाएंगे। तो बस इस तरीके से मैंने यहाँ पे इन चाउमीन वाले नूडल्स को थोड़ा थोड़ा सा कट कर लिया है, क्योंकि ये बड़े लंबे होते हैं और जिनको खाना बड़ा मुश्किल हो जाता है, बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा दिक्कत पैदा हो सकती है। तो मैंने यहाँ पे इनको छोटे छोटे पीसेस में तोड़ लिया है और इनको उबलते हुए पानी में डाल देंगे। और सिर्फ गाइस हमें यहाँ पे सिर्फ इसको एक से डेढ़ मिनट तक गैस का फ्लेम कम करते हुए पकाना है। इसी के साथ मैंने नमक डाल दिया, इससे नूडल्स पकेंगे बहुत जल्दी। और थोड़ा सा डालेंगे इसके अंदर तेल, कोई भी ऑयल आप इसके अंदर ऐड कर सकते हो। इससे क्या होगा, नूडल्स हैं वो आपस में नहीं चिपकेंगे और बिल्कुल खिले खिले आपके नूडल्स बनेंगे। तो फ्रेंड्स, चाउ चाउमीन और कई चीज़ें बाहर की होती हैं जो सबको बहुत पसंद होती हैं, चाहे बच्चे हो या बड़े हो। तो बस आज हम वही रेसिपी घर पे बनाते हैं। काफ़ी कम बजट में ये रेसिपी पूरे परिवार के लिए बन के तैयार हो जाती है। मैंने यहाँ पे नूडल्स को उबाल लिया है। काफ़ी उबलने के बाद में मैंने इनको छलनी में डाल दिया। इधर कढ़ाई में तेल डालेंगे, लगभग दो से तीन चम्मच के करीब छोटी वाली। और तेल को अच्छे से पकने के बाद में मैंने इसके अंदर सौंफ डाल दी है और जीरा डाल देंगे और राई दाना डाल देंगे। आपका फ्लेवर पे डिपेंड है कि आप इसमें क्या ऐड करना चाहते हो, बट मैंने जीरा और राई डाली है। और इनको अच्छे से फ्राई होने के बाद में मैं इसके अंदर दो कटे हुए प्याज डाल देती हूँ। प्याज भी मैंने यहाँ पे लंबे लंबे पीसेस में कट करने की कोशिश की है और काफ़ी अच्छा लग रहा है इसमें। इससे क्या होगा, जब हम अक्सर बाज़ार की चाउमीन खाते हैं तो उसमें लंबे लंबे पीसेस ही होते हैं, चाहो चाहे आप प्याज के देखो, टमाटर के देखो, शिमला मिर्ची के देखो, जैसी भी सब्जियाँ हैं वो लंबे लंबे पीसेस में होती हैं। इससे बस दिखने में अच्छा होगा, बिल्कुल बाज़ार वाली फीलिंग आएगी। तो मैंने यहाँ पे पत्ता गोभी डाल दी, शिमला मिर्च डाल दी, टमाटर और प्याज डाल दिए। सभी चीज़ों को हमें अच्छे तरीके से फ्राई कर लेना है, पर गाइस इनको हमें गलाना नहीं है, सिर्फ हमें क्रंची ही रखना है, क्योंकि हम बाज़ार वाली चाउमीन खाते हैं तो जब भी खाते हैं उनमें बाइट्स आती है, तो बाइट के अंदर सब्जियां हो तो बिल्कुल क्रंची सी होती है, उनका टेस्ट अलग ही होता है खुद का अपना। तो लाल मिर्ची पाउडर आधी छोटी चम्मच, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, थोड़ी सी हल्दी पाउडर डालिए ताकि चाउमीन में कलर प्यारा सा आ जाए। थोड़ा सा डाल देंगे धनिया पाउडर, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है चाउमीन के अंदर या फिर कोई भी चाट के अंदर। तो बस मसालों को अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे। मसाले वैसे आप अपने हिसाब से ऐड कर सकते हो। और अब हमें क्या करना है, इसके अंदर मैंने थोड़ा सा चाट मसाला डाल दिया है, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। आप चाहो तो इसके अंदर मैगी मसाला भी डाल सकते हो, काफ़ी अच्छा। मैंने थोड़ा सा मैगी मसाला भी डाल दिया है और बस अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे। काफ़ी अच्छी खुशबू आने लगी है बिल्कुल वैसे ही। और अब मैंने इसके अंदर थोड़ा सा नमक डाल दिया है, सेंधा नमक। इससे हमारी जो कोई भी चाट हो, सेंधा नमक के बिना अधूरी ही रहती है। तो अब मैं डालूँगी इसके अंदर टमाटो केचप। तो मैंने दो छोटी वाली चम्मच के करीब टमाटो केचप डाल दी है, आप अपने हिसाब से ऐड कर सकते हो। अब ये है मैंने यहाँ पे डार्क सोया सॉस लिया है, जो जिसका चाउमीन के अंदर काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंस रहता है। तो बस मैंने यहाँ पे तीन से चार छोटे वाले चम्मच के करीब सोया सॉस लिया है। इससे बिल्कुल, इससे ही आएगा हमारी चाउमीन का कलर भी इसी से आएगा और टेस्ट भी इसी से आएगा। तो बस इस तरीके से सोया सॉस डालते ही पूरे घर में खुशबू फैल जाती है कि हाँ चाउमीन बन रही है। तो बस इस तरीके से मैंने सभी सॉसेस को अच्छे से मिक्स करने के बाद में मैंने जो उबली हुई चाउमीन है हमारी वो डाल देंगे। और फ्रेंड्स ये चाउमीन बिल्कुल सही, बिल्कुल अच्छी तरह उबल चुकी है। हमें चाउमीन को गलाना नहीं है, थोड़ी खड़ी खड़ी ही रखना है और बस तेल डालने से ये आप, आपस में चिपकती नहीं है। अगर आप तेल नहीं डालोगे तो आप समझ में नहीं आएगा कि कैसे बनाएँ, तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। और बस इस तरीके से चम्मच चलाते हुए गैस का फ्लेम बिल्कुल ही लो करते हुए वो पूरी पूरी चाउमीन को अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे। और ये देखिए गाइस, बिल्कुल चाउमीन में वैसा ही कलर आ चुका है जैसा हम मार्केट में खाते हैं या फिर लेके आते हैं। ये सब कमाल है सोया सॉस का। सोया सॉस के बिना चाउमीन अधूरी है, तो जब भी चाउमीन बनाओ सोया सॉस आपको ज़रूर डालना है। तो बस इस तरीके से हमने यहाँ पे पूरी की पूरी चाउमीन को सब्जियों के अंदर और मसालों के साथ अच्छे तरीके से मिक्स कर दिया है। निकाल लेते हैं और अलग बर्तन में डाल देते हैं। तो ये देखिए गाइस, बिल्कुल वैसी ही इसमें खुशबू आ रही है और बहुत ही शानदार स्पेशल हमारी ये चाउमीन की रेसिपी बनके तैयार हो चुकी है। तो बस ओके फ्रेंड्स, I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। और आप भी इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करना, सबको बहुत पसंद आएगी, चाहे बच्चे हो या फिर बड़े हो। तो बस एक बार बनाना ज़रूर, जब भी आपका चटपटा कुछ खाने का मन करे तो इसको बना लेना घर पे, बहुत ही आसानी से बन जाएगी। ओके फ्रेंड्स, मिलते हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।